यूसेटी इंडिया यूसेट वहां थे हुकम थो कोई हेलिकोप्टर से हवाई निरिक्षन करें वो तो मैं समझ सकता हूँ साब वो कारकम बदल करके साउट में किस राजी में गए तो मुझे आद ने रहा और बोले हम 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 हवाई यहां से उपर थे देख लेंगे मैं सूरत पहुंचा हुआ था वो आने वाले थे मैं जानता हूँ आखिर में क्या हुआ होगा तो आप कल्पना कर सकते हैं साब प्राकुति का अपदा में भी मैंने ऐसी मुसीबतों को जेला है नेकिन उसके बावजुद्धि उस समय भी मेरा मंतर था आज भी मेरा मंतर है कि देश के विकास के लिए राज्य का विकास भारत के विकास के लिए जुद्राख करें और हम सबको इसी राष्टे पर चलना चाहिए हम राज्यों का विकास से ही रास्ट्र का विकास कर पाएगे इस पे कोई कोई विवाद नहीं हो सकता है कोई विवाद नहीं हो सकता है और मैं आपको विश्वास देता हूँ सभापती जी राज जगर एक कदम चलता है तो दो कदम चलने की ताकट देने के बार कोपरेटिव फेडरलिजम क्या होता है और मैंने तो हमेशा कहा competitive cooperative federalism आज देश को जरूरत है competitive cooperative federalism हमारे राज्यों के बीच में तंदुरस परदा हो ताकि हम तेजी से देश में आगे बढ़े एक सकारात्पक सोच के साथ हमको चलने की जरूरत है और मैं ये राज्य में था तपी इसी विचारों को लेकर के काम करता था इसलिए चुपचाप सहता भी था फादर निये सभावती जी COVID एक उदारन है इतना बड़ा संकट आया दुनिया का ऐसे संकट के समय राज्य के मुख्यों मंत्रियों के साथ 20 बैठे के की उस कालखन में एक एक बात का विचार कुमस करके साथ लेकर के और सभी राज्यों का सयोग एक टीम बिल करके केंद्रो और राज्य ने काम किया दुनिया जिस मुसीबत को जेल नहीं पाई हम सबने मिल करके किसी एक को क्रेडिट मैं कभी नहीं दूँगा सबने मिल करके इस देश को बचाने के लिए जो हो सब्राइब राज्यों को भी उसकी क्रेडिट लेने का पुरा अधिकार है इस सोच में हमने काम किया अधनी सभापती जी जी ट्वेंटी का आयोजन है हम दिल्ली में कर सकते थे हम दिल्ली में बड़े-बड़े नेताओं के बीच लहे करके सब कुछ क्या नहीं कर पहले हुआ ही है हमने ऐसा नहीं किया रहा है हमने जी ट्वेंटी का पुरा यश राज्यों को दिल्ली में एक रिटिक की राज्यों में दो सो एक एक राज्यों को एक्सपोजर मिले दुनिया में ये गलती से नहीं हुआ योजना के तरीके से हुआ है मेरे लिए किसका किसकी सरकार इसके आधरपन पर देश नहीं चलाता है हम सब मिलकर के देश आगे बढ़ाना चाहते इस भूमिका से काम किया है आज देश में विदेश की महमान आते थे तो मेरे आने के बाद आ रहे था थोड़ा है पहले भी आते थे आज विदेश की महमान आते हैं तो मेरा आगरा रहता है कि आपको एक दिन किसी राज्य में जाना चाहिए मैं उनको लेती है कि जाता हूं राज्यों में ताकि उनको पता चले कि मेरा देश शानद दिल्ली नहीं है मेरा देश चिन्नी में भी है मेरा देश बैंगलोरू में भी है मेरा देश हाइदरबाद में भी है मेरा देश पूरी में भी है भूमलेसवर में भी है मेरा देश कलकत इसके तराजू पर नहीं तोलते हैं एक एक इमांदारी से इस देश के भविश्य के लिए पूरे विश्व मेरे भारत को जाने इसके लिए हम प्रयास करते हैं और मैं अभी भी अभी जनवरी को इतना बड़ा काम रहता है सबको मानू मैं उसके बाद मी मैं 25 तारी को फ्रांस के राजपती को राजिस्तान की गलियों में गुआ रहा था उनिया को पता चले कि मेरा राजिस्तान ऐसा आधर निया सभावती जी हमने एक बहुत बड़ा कारकम दिया जिसकी विश्व में एक मोडिल के रूप में चरता हो रही है एस्पिरेशनल डिस्टिक एस्पिरेशनल डिस्टिक की जो सफलता है न उसमें 80% बहुनी का मेरे राजियों के सहयोग की है राजियों ने जो सहयोग किया उन्होंने एस्पिरेशनल डिस्टिक की मेरी फावना को समझा आज उस एस्परिस्टिलर डिस्टिक को आगे बढ़ाने के लिए 80% ताकत राज्यों से मिल रही है डिस्टिक लेवल के अपसरों से मिल रही है और जो राज्य वो राज्य की आउसत में भी आखरी पायदान पर खड़े थे वो आज नेशनल एवरेज के साथ कॉम्पूटिशन करने लगे ये डिस्टिक अभी पीशेडी डिस्टिक माने जाते थे ये सबकर सयोग से हो रहा है और इसलिए हमारे कारिकमों की रचना ही सबको साथ लेकर के चलने की है और मिल करके देश के भविश्य को बनाने की है अज देश का हर कोना हर परिवा विकास के फल प्राप्त करे है ये हम सब पादाइक वह है और हम उसी जिसा में जाना चाहते है हम हर राज को उसका पूरा हग भी देना चाहते है लेकिन मैं आज एक एहम मुद्वे पर मेरी पीड़ा व्यक्त करना चाहूँगा आदरिने सभापती जी एक राष्ट हमारे लिए सिर्फ जमीन का ठुकड़ा नहीं है हम सब के लिए एक काई ऐसी है जो प्रेणा देने वाली काई है जैसे शरीर होता है शरीर में चैसे अंगांगी भाव होता है अगर पैर में काटा लगे तो पैर ये नहीं कहता है हाथ कभी नहीं सोता है मुझे क्या पैर को काटा लगाए पैर पैर का काम करेगा पल बढ़ में हाथ पैर के पांग पहुंच जाता है काटा निकालता, काटा पैर को लगता है, आँखे नहीं कहती है का आँशू मैं कम भाओ, आँशू आँख से निकलते हैं, हिंदुस्तान के किसी भी कौने में दर्द हो, तो पीडा सब को होनी चाहिए, अगर देश, देश, देश का एक कौना, अगर शरीर का एक अंग, अगर काम नहीं करता है, तो पूरा शरीर अपंग माना जाता है, शरीर जिस प्रकार से, अगर देश का भी कौना, देश का कोई खेत्र, विकात से मंचीत रह जाएगा, तो देश विक्षित नहीं हो सकता है, और इसलिए हमें भारत को एक अंगांगी भाव से देखना होना उसको टुकड़ा में नहीं देख रहा चाहिए, जिस प्रकार जी इंदर भाशा है बोली जा रही है, देश को तोड़ने के लिए राजरीतिक स्वात के लिए नए नेरेटिव गड़े जा रहे है, एक पुरी सरकार मादार में उतर करके इंदर भाशा गड़ रही है, इससे हम यह सोचते हैं कि तो जारखन का बच्चा है, तुरा देश कहता है हमारा देश के जब एक जारखन का बच्चा में प्रतिवा देखते हैं और देश हजारो करोड रुपया, हजारो लाग रुपया खर्च करके उसको अच्छे कोचिंग के लिए दुनिया के कैसे देश में बेचता है, तो हम यह सोचेंगे कि खर्चा जार्खन के लिए हो रहा है काई देश के लिए नहीं हो रहा है हम क्या कहने लगे हैं, क्या पाशा बोलने लगे इस देश का गवरो हमार यहाँ वैक्सिन, देश के और भागों को इसका लाब नहीं भी लेगा ये सोचेंगे क्या क्या सोच बनेंगे ये और एक राष्टिय दल के अंदर से ऐसे विचाना है ये बहुत बहुत दुखत की बाद है मैं पूछना चाहता हूँ आदरने समापती जी क्या अगर हिमाना एका पानी का अधिकार मेरा है देश का क्या होगा अगर जिन राज्य में कोईला है वो कह दे कोईला नहीं मिलेगा ये हमारी संपती है जाओ तुम अंदरे में गुजारा करो देश कैसे चलेगा आदरने सभाबती जी आक्सिजन COVID के समय हमारे याँ ऑक्सिजन के संभावना ये पूर्वी कारे जो जो जोग है उसके सा देश के पूरे देश को ऑक्सिजन की जरुथी अगर उस समय पूरभते लोग कहकर करके बैठ चाते ऑक्सिजन को हब दहीं दे सकते हमारे लोगों की जरुश है तेसको कुझ नहीं मिलेगा क्या होता देश का उन्होंने संकर जिल करके भी देश को औक सिजेन पहुंचाया देश के अंदर गवाव तोडने का क्या प्रयास हो रहा है कै इस हमारा ना टेक्स हमारे मंली कि इस वाचा में बोरा जा रहा है यह ज़िए बेस के भुश Legs के लि देश को आगे बढ़ना है देश को एक साथ लेकर के चलने का प्रयात किजिए अधनिया सभापती जी पिछले दस वर्ष नीतियों निर्मान के अधनिया सभापती जी अधनिया सभापती जी नथिंग विल गौन रिकॉड नो आधनिया सभापती जी नीति और निर्मान ये नए भारत की नई दिशा दिखाने के लिए जो दिशा हमें पकड़ी जो निर्मान कारिय हमने लिए बीत एक दसक में हमारा पूरा फोकस बेसिक स्विजाय जरूर मिले उस पर हमारा ध्यान केंदिर जरहा है हर परिवार का जीमन स्तर उपर उठे उसकी जीवन में इज अब लिविंग बढ़े अब समय की मांग है उसकी क्वालिटी ओफ लाइट में हम कैसे सुधार लाए हम आने वाले दिनों में हमारी पूरी शक्ति पुरा सामरत है इज अब लिविंग से एक कदा आगे बढ़ करके क्वालिटी ओफ लाइट की तरफ हम बढ़ाना चाहते हैं हम उसके लिए जाएंगे आदर्य सभापती जी आने वाले पांच बर्ष नियो मिडल्स का लाइट जो गरीबी से निकल करके बहार आए है ऐसे नियो मिडल्स को नई उच्चाई और ससक्ता वाना लिख लिए हम अने एक वितकार को कहुँचाने के लिए पुरा प्यास करें और इसलिए हमने सामाजी ज्ञाएगा जो मोधी कवच दिया ने उस मोधी कवच को और मजूद करें और ताकत देने वाले आदर्य सभापती जी आज कल जब हम कहते हैं कि 25 करोड लोग गरीबी से बाहर आए तो कि ऐसा कुतर के दिया जाता है कि 25 करोड वाहर आए तो फिर 80 करोड को खाना अनाज को देते हो हज़र ये सभापती जी हम जानते है कोई बीमार व्यक्ति हॉस्पिटल से बाहर आ जाए ना तो भी डॉक्टर कहता है कुछ दिन इसको ऐसे ऐसे समालिए खाने में परेजी रखी ठिकना करिए फ़लाना करिए क्यों कहीं दुबारा बहाँ मुसिबत में आ जाए जो गरीबी से बाहर निकला है उसको जादा समालना चाहिए ताकि कोई ऐसा संक्रणा करके फिर से गरीबी के तरफ लपकना जाए और इसलिए उसको मजबूती देने का समय देना चाहिए ये समय हमने गरीब को मजबूता के वो फिर से वो नियो मिल्ट राथ फिर से वापिस उस गर्त में डूबना जाए हम पांच लाख रुपे आईश्बान का देते न उसके पेशे एक रादा है परिबार में एक बिमारी आजाए न मद्यमबर का आदमी भी गरीब मने से देर नहीं लगती है और इसलिए गरीबी से बहार भी कलना जितना जरूरी है उतना गल्ती से भी गरीबी के तरफ पीशे न चला जाए उसके लिए ध्यान रखने के आवज़ सकता है और इसलिए हम अनाज देते हैं अनाज देते रहेंगे किसी को पुरा लगे या न लगे 25 करोड गरीबी से बहार भिकले हैं नियो मिडल क्लास हुए हैं लेकिन मुझे समझ है मैं उस दुनिया जी करके आया हूँ उनको ज़रुवत ज़्यादा है और इसलिए हमारी योज़रा जारू रहे लिए आदनी सभापती जी देश जानता है आदनी सभापती जी और इसलिए मैंने गारंटी दी है मेरी गारंटी है गरीबों के पांच लाख रुपे तक की गिलाज की सुविदा आगे भी मिलती रहेगी मेरी गारंटी है बोधी की गारंटी है 80% डिसकाउंट से जो दवाईया मिल रही है जो दवाईया मिल रही है जिसका लाब मद्यमबर गरीब को मिल रहा है वो मिलता रहेगा आदिनिय सभापती जी मोधिर के गारंट की है कि किसानों को जो सम्मान निदी मिल रही है वो सम्मान निदी चालू रहेगी ताकि विकास की यात्रा में वो ताकत के साथ जूर जाए आधनिय सभापती जी गरीबों को पक्के घर देने का मेरा अभ्यान है अगर परिवार बड़ा होता है नया परिवार बनता है पक्के घर देने का मेरा सारकम जारी रहेगा नल से जल योजना मेरा पक्का इरादा है और मेरा पक्की गरंटी है किंदल से जल हम नए सवचाले बनाने की जरूत पड़ीगी मेरा पक्की गारंटी है यह काम सारे तेजी से चलेंगे क्योंकि विकास का जो रास्ता विकास की जो दिशा हमने पकड़ी है इसको हम किसी भी हालत में जरा भी धीमी नहीं होने देना चाहते है आदानिय सवापती हमारी सरकार का तीसरा टम दूर नहीं है कुछ लोग इसे मोधी 3.0 कहते हैं मोधी 3.0 विक सिख भारत की नीव को मजबूत करने के लिए पूरी शक्ति लगादे आदेनिय सवापती जी अगले 5 साल में भारत में डॉक्टरी की संख्या पहले के कुन्ना में अनेक गुना बढ़ी मेडिकल कॉलेजों की संख्या बढ़ेगी इस देश में इलाज बहुत सस्ता और सुलब हो जाएगा आदेनिय सवापती जी अगले 5 साल में हर गरीब के घर में नल से जल का कनेक्शन होगा आदेनिय सवापती जी आने वाले 5 साल में उन गरीब को पीएम आवास जो देने हैं एक भी बंचीत नहीं रहे इसका पका ख्याल दखाएगा अगले 5 साल सोलर पावर से बिजली बिल जीरो बिजली बिल जीरो बेश के कितने नागिल को को बिजली बिल जीरो और ठीक अगर आयोजन करेंगे तो अपने घर पर बिजली बना करके बेश करके कमाई कर पाएंगे ये अगले 5 साल का कारकम है अगले 5 साल देश में पाइप से गैस के कनेक्शन पूरे देश में नेटवर्क बनाने का पर पूर ये प्रयास में आजाएगा सभाबती जी आने वाले 5 साल हमारी युवाज शक्ती का दम पूरी दुनिया देखेगी आप देखना आद ये सभाबती जी हमारे युवाज स्टार्ट अप्स युवाओं के युनिकॉन इसकी संख्या लाखों में होने वाली है और इतना इने टी एक टू टी एक ट्री सिटी नएने स्टार्ट अप से उसकी एक नई पहचान के साथ उबरने वाला है ये मैं 5 साल का चित्र मेरे सामने देख रहा हूँ आदानिय सभाब अदी जी रिशर्ट फंडिंग उसकी वृद्धी का प्रभाव आप देखां पिछले साथ दसक में जीतने पैटेंट नहीं हुए है उतने रिकर्ड पैटेंट फाइल होने का दिन आने वाले 5 साल में में देख रहा हूँ जा आने वाले 5 साल में में देख रहा हूँ झाल झाल